दिल्ली में आज इंडिया गठबंधन की रैली पर डिप्टी सीएम अरुण साव ने कहा कि हमने शुरुआत में ही कहा था कि ये परिवारवादी पार्टियों का गठबंधन है, भ्रष्टाचारियों का गठबंधन है। ये आंदोलन किसके समर्थन में है? जो लोग भ्रष्टाचार के आरोप में जेल में बंद हैं, उनके समर्थन के लिए ये लोग एकजुट हुए हैं। इसका जवाब जनता देगी जब 4 जून को परिणाम सामने आएगा। वहीं लोकसभा चुनाव को लेकर आज होने वाली कांग्रेस की बैठक पर अरुण साव ने कहा कि कांग्रेस हार मान चुकी है। ये बैठक करे या कुछ भी करे, फायदा नहीं होगा। जनता ने तय किया है कि 11 की 11 सीटें भाजपा की झोली में डाली जाएगी।
देखिए, जो हमने शुरू में कहा था कि ये परिवारवादी पार्टियों का गठबंधन है, भ्रष्टाचारियों का गठबंधन है, ये आंदोलन किसके समर्थन में है? जो भ्रष्टाचार के आरोप में जेल में है, उनके समर्थन के लिए ये एकजुट हुए हैं। और ये देश की जनता देख रही है कि कौन किसके साथ खड़ा है और इसका परिणाम जनता देगी जब चार जून को परिणाम आएगा।